नमस्कार, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपकी अपनी रसोई में। घर में जब प्याज और टमाटर हो और कुछ चटपटा खाने का मन करे, तब आप ट्राई करें प्याज और टमाटर की ये टेस्टी और यूनिक सब्ज़ी। बहुत आसान है इसको बनाना और बहुत जल्दी बन भी जाते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। इस सब्ज़ी को हम सुबह नाश्ते में बना सकते हैं, ये दिन में या फिर रात को, और इसको हम साइड डिश के तौर पे भी रख सकते हैं। और जितना टाइम हमें महँगी सब्जियों को बनाने में लगता है, यानी तरह तरह की सब्जियों में ये सिर्फ साधारण सा प्याज और टमाटर की सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट बनती है और बहुत जल्दी बनती है। तो बिना देरी के चलते हैं देखते इसकी रेसिपी। यहाँ पर हमने मीडियम साइज़ के मैंने पाँच लिए प्याज और छील दिया, दो देसी टमाटर, कुछ कलियाँ लहसुन की, दो हरी मिर्च, एक टुकड़ा अदरक का, और यहाँ पर लेंगे मैं एक कस्तूरी मेथी है, इसको मैंने तवे पर थोड़ा भून लिया था, और ये तेज़ पत्ता, इनको मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर लिए, दो तेज़ पत्ता है ये। और अब काटते हैं पहले प्याज, और ऊपर प्याज वाला ऊपर वाला हार्ड पोर्शन होता है ये, तो इसको हम हटा लेंगे वाइट वाला, और एक गलता भी नहीं है सब्जी में और हार्ड भी होता है। तो अब काटेंगे हम प्याज, छोटे बड़े जिस साइज़ के भी प्याज हैं, तो हमने बारीक नहीं काटना, बस इसी साइज़ के काटना है। आप चाहे तो चौकोर साइज़ में भी काट सकते हो, और इसे बारीक नहीं काटना है क्योंकि ये प्याज और टमाटर की सब्ज़ी बननी है। तो इस सब्ज़ी के बनाने के लिए इसी तरह के प्याज काटी काटनी है। और प्याज हो गई कट के तैयार। अब हम काटेंगे टमाटर, और टमाटर का भी ऊपर वाले ये पोर्शन हटा लेंगे। और ये है देसी वाला टमाटर, इसमें भरपूर मात्रा में जूस रहता है अंदर पानी, और हल्का सा खट्टा होता है टमाटर, और इस वाली रेसिपी के लिए परफेक्ट है ये टमाटर। तो इसका दोनों भाग हम यूज़ करने वाले हैं, यहाँ पर अंदर का बीज सहित पार्ट भी और भाग वा, बाहर वाला भी। तो हम प्याज को इस साइज़ में काट लेंगे मोटा मोटा, और एक प्याज एक टमाटर मेरा कट के हो गया तैयार, और दूसरा भी सेम साइज़ से काटना है ये टमाटर। तो इसका गुदा कर लेना अलग, बीज सहित, और बाहर का अलग। तो इसे बारीक नहीं काटने हमने टमाटर भी, और दोनों कट के तैयार। अब करते हैं दूसरी तैयारी। गैस करेंगे ऑन, और एक कढ़ाई या पैन कुछ भी ले लेंगे। अब रखते हैं दो से ढाई चम्मच यहाँ पर तेल। आप चाहे तो यहाँ पर सरसों का तेल का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसका अपना ही एक स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है और जो कि सब्जियों में फैल जाता है, तो उसको पहले पकाना पड़ता है, उसको धुआँ आने तक। अगर हम सरसों के तेल का यूज़ कर रहे तो तो हम बाकी हम कोई भी कुकिंग कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। और हल्का सा ये प्याज ब्राउन नहीं करना, हल्का सा भूनना है। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर जो हमने टुकड़ों में काटे हैं और हल्का भूनेंगे इसको। बस इसका कच्चापन जला जाए, बस इतना ही भूनना है। और आगे भी हम इसको पकाएंगे तो इसको हल्का हमने टमाटर जल्दी गल जाते हैं तो इतना ही इसको पकाना है। और जब हम इसकी निकालेंगे भून के तो इसको करछी हम थोड़ा तिरछी कर लेंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल होगा जो वो कढ़ाई में नीचे आ जाएगा और हम उसको यूज़ में लाएंगे। तो हमने थोड़ा सा मसाला बचा लिया, बाकी हम इस तेल में ग्रेवी के लिए रखेंगे। यहाँ पर ये एक चम्मच जीरा साइड में। और अब हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे। यहाँ पर ये लौंग और काली मिर्च, दालचीनी का टुकड़ा, दो काश्मीरी लाल मिर्च और ये बड़ी इलायची। तो इतने हमको मसाले चाहिए। और जो मैंने काटे थे दिखाया था तेज़ पत्ता, वो भी डालेंगे, इसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है प्याज और टमाटर की सब्ज़ी में। जो लहसुन की कलियाँ हमने काटी थी उनको डालेंगे, अब भून लेंगे अच्छे से। और अब ये प्याज और टमाटर वाला टमाटर वाला अंदर का जो पोर्शन था हमने निकाला कटोरी में जूस वाला, तो उसको भी भून लेंगे और निकालेंगे एक प्लेट में और ठंडा होने देंगे, तभी हम इसका प्रयोग करेंगे, नहीं तो उससे पहले नहीं करेंगे। गरम गरम डालेंगे तो मिक्सी में थोड़ा डर होता है, बाहर निकल जाता है और जलने का भी डर होता है। तो तब तक हम कर लेते हैं कुछ दूसरी तैयारी। यहाँ पर आधे से एक चम्मच तेल लेंगे और अब हम कुछ ड्राई मसाले इसमें भूनेंगे। बस हल्का भूनना है, बाकी तो सब मसाले भून चुके हैं हमारे ऑलरेडी। तो हम हल्का सा इनमें कुछ मसाले भूनेंगे। सबसे पहले हींग एक चुटकी या आप दो चुटकी भी डाल सकते हो। आप कितना क्वांटिटी में बना रहे हो सब्ज़ी उतने में आप डाल सकते हो। तो यहाँ पर एक कसूरी मेथी मैंने जो गैस पे गरम करी थी तवे पे, उसको मैं हाथ से थोड़ा क्रश कर लूँगी और इस सब्ज़ी में डालेंगे। और हमने गैस का फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल लो रखना है, हाई नहीं रखना, नहीं तो मसाले हमारे सारे जल जाएंगे। अब डालेंगे यहाँ पर देगी मिर्च और ये भी हमने आधी चम्मच ली है। और अब मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर आधी चम्मच, ये भी कम में लेना है। बाकी हमारे सारे मसाले ऑलरेडी पड़े हैं गरम मसाले। यहाँ पर हल्दी का पाउडर करेंगे थोड़ा सा यूज, ज़्यादा नहीं डालना हल्दी भी, और बस इतना ही डालना है।
और अब हम इसमें डालेंगे नमक। थोड़ा सा नमक को भी भून लेंगे, हल्का सा भूनेंगे। सारे मसाले हमारे भून के हो जाएंगे तैयार। बस इतना ही तेल लगेगा हमारा इसमें, इससे ज़्यादा हमने तेल इसमें नहीं डालना। और अब डालेंगे हम इसमें जो कसूरी मेथी थोड़ी सी बचाई थी और ग्रेवी, ये भी ठंडी हो गई पीस के और बारीक पीसी हमने। तो अब सारे मसाले एक साथ हो जाएंगे जैसे। अब इसमें कोई मसाले डालने की ज़रूरत नहीं, बस ये दो इंग्रेडिएंट्स और डालने हमने, और दूसरी तरह के हैं लेकिन मसाले नहीं हैं। बस अब इस तरह से हमारी ग्रेवी थोड़ा पक जाए अच्छे से, ढक्कन लगाएंगे इसमें थोड़ा, और जैसे ये ग्रेवी ग्रेवी पक के थोड़ा सा गाढ़ी हो जाए और साइड से तेल भी अलग होने लग जाएगा मसालों में से, तो हम तब इसमें और कुछ डालेंगे। तब ये आप देख सकते हो मसाले होके पक के तैयार, और इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब मैंने यहाँ पर लेना है ये घर का मलाई, जो घर का था मेरा मलाई, उसमें मैंने थोड़ा सा डाल लिया था दूध और उसको फेंटा, और इसमें इस ग्रेवी को ये रिच लुक भी देगा और बहुत स्वाद बढ़ाएगा ये प्याज और टमाटर की सब्ज़ी का। तो क्रीम आप चाहे तो दही का भी प्रयोग कर सकते हो यहाँ पर, और दही में खट्टापन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो ऐसे जैसे हम मलाई डालते हैं वैसे ही इसका ग्रेवी का भी लुक चेंज हो जाता है। अब जो हमने यहाँ पर प्याज और टमाटर काटे थे रफली और भून लिया था, उनको डालेंगे और सारे मसाले मिला लेंगे। जैसे ये सारे मसाले इसमें आ जाएंगे और इसका मसालों का जूस अंदर तक चला जाएगा, तब हम आगे की प्रोसेस करेंगे। इसमें अरे ग्रेवी भी हमारी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है और बस हल्का एक क्रंचनेस इसमें रहना चाहिए प्याज और टमाटर की सब्ज़ी में। तो ये हो गई तैयार। और आगे भी हम इसमें पानी डालने वाले हैं क्योंकि ग्रेवी मुझे थिक लग रही है, तो इसमें मैं थोड़ा सा पानी का यूज़ करने वाली हूँ। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम हमने लो ही रखना है। और यहाँ पर मैंने जिस मलाई की मलाई फेंटी थी जिस वाली मैंने कटोरी में, उससे मैं थोड़ा सा इसमें पानी डालूँगी क्योंकि हमारी ग्रेवी बहुत थिक लग रही है मुझे यहाँ पर। तो अब डाल देंगे इसमें पानी। और यदि आप दही का प्रयोग कर रहे हो तो पानी बिल्कुल मत डालिएगा क्योंकि दही जो है अपना मॉइस्चर छोड़ती है। और अब ग्रेवी अपने असली लुक में आ गई, देख सकते हो आप।
और अब मैं थोड़ा सा इसमें ढक्कन लगाऊंगी यहाँ पर, थोड़ा सा मसाले एक साथ हो जाए, मिल जाएगा और सारे मसाले मिल जाएंगे तो तब हम मैं थोड़ा इसमें अब डालूँगी सॉस, थोड़ा सा टमाटर वाला सॉस। और इसमें खट्टा तीखापन जो है उसको बैलेंस करेगा ये सॉस। तो हल्का डालूँगी मैं यहाँ पर, एक ही चम्मच डालूँगी, आप चाहे तो नहीं भी स्किप भी कर सकते हो। और आप चाहे तो यहाँ पर कसूरी मेथी भी थोड़ा सा डाल सकते हो और हम धनिया की पत्ती डाल सकते हो। और मैं थोड़ा सा सॉस डालूँगी, तो ये सॉस ऑप्शनल ही है, बहुत अच्छा भी लगता है। और ये प्याज, क्योंकि ये प्याज और टमाटर की सब्ज़ी है तो इसके साथ ये सॉस थोड़ा सा लगता है और ये स्वाद को भी बैलेंस करता है। तो हमारी प्याज और टमाटर की टेस्टी सब्जी बन के हो गई झटपट से तैयार, बिना देरी किए चलते हैं, लगाते करते हैं इसकी प्लेटिंग। आप देखिए कितना अच्छा रिच लुक आया इसमें, हल्के से ज़रा थोड़ा सा अपना घर का प्याज, घर का ही जायका है सारा प्याज और टमाटर, तो इसके सारे अलग-अलग हो रहे। टमाटर भी हमारे बिल्कुल नहीं गिरे गले और अपनी शेप में है, और प्याज भी। तो इसका इसी तरह से शेप रहना चाहिए। और जैसे हम भिंडी की सब्जी रखते हैं साइड में, उसी तरह से हम इसको भी रख सकते हैं, या तो चटनी के तौर पे भी खा सकते हैं और बच्चों की टिफ़िन में भी डाल सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती है सब्जी प्याज और टमाटर की। तो बिना स्किप किए पूरी वीडियो को देखेगा तभी समझ में आता है, नहीं तो आधी वीडियो देखोगे तो पूरी समझ में नहीं आता फिर। और कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए।